आज हम बनाने वाले हैं उबले हुए आलू से झटपट टेस्टी नाश्ता। तो यहाँ पर उबले हुए आलू ले लिया है और उसके बाद एक कप के करीब चावल का आटा, इसमें गया थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर। साथ ही में हम इसमें डाल देंगे ऑरिगेनो सीजनिंग, अगर है तो आप डालिए आधी छोटी चम्मच के करीबन। अब इसमें जाएगा चिली फ्लेक्स, अगर है तो डालिए, नहीं तो इसको भी स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा आप इसके जगह पे ना मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं। तो ये गया चिली फ्लेक्स इसके अंदर। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे अब हम इसमें। और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। अब इसमें कुछ भी हम ऐड नहीं करने वाले हैं। पानी की भी आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि जो उबले हुए आलू है ना, उसकी वजह से जो चावल का आटा है ना, अच्छे से बाइंड हो जाएगा इस तरीके से। देखिए, आपको डो बना लेना है और इस डो को हम दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। और अब जो कि है अच्छे तरीके से एक लोई बना लेंगे और अब इसे हम बेल लेंगे। बेलन की मदद से चकले पे थोड़ा सा तेल लगा लीजिए ताकि ये चिपके ना। और अब इसे हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना और ना ही मोटा बेलना है। देखिए जैसा दिख रहा है ना, वैसा आपको रखना है। और अब इसे हम फटाफट से चाकू की मदद से लंबे लंबे स्ट्रिप में कट कर लेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पर हमने लंबे स्ट्रिप में कट कर लिया, कट कर लिया है। अब हम दोनों किनारों को कट कर लेंगे ताकि हमें बढ़िया सा एक शेप मिल पाए। तो दोनों किनारों को हम साइड से ये कट कर लेंगे और इस डो को साइड में रख देंगे और अब हम बीच से कट लगाएँगे और ये देखिए लगभग मतलब कि ये फ्रेंच फ्राई के शेप का रेडी हो गया है कट करके। तो चलिए फटाफट से अभी इसे हम फ्राई कर लेंगे। फ्राई होने के लिए मैंने जो तेल है वो पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल बढ़िया से गर्म हो चुका है और अब गैस का फ्लेम हम हाई ही रहने देंगे और हाई फ्लेम पे फटाफट से इस कटे हुए स्ट्रिप को डालेंगे और फ्राई कर लेंगे। दोनों तरफ़ से अलटते पलटते हुए बढ़िया से अंदर अंदर से पकने देते हैं। जैसे ये पक जाएगा ना तो बिल्कुल तेल के ऊपर तैरने लगेगा इस तरीके से। और दोनों तरफ़ से गोल्डन ब्राउन कलर आने के बाद इसे हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं बहुत ही बढ़िया करारे क्रिस्पी नज़र आ रहे हैं हमारा जो ये स्ट्रिप है वो। और इसे मैंने निकाल लिया है। बाकी के सारे इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। ये गर्मा गर्म नाश्ता बन करके आपका रेडी है। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। ये इसका टेस्ट मतलब जो फ्रेंच फ्राई रहता है ना, वैसा लगता है और बहुत टेस्टी लगता है। बच्चे और बड़ी का, बड़ों का दोनों का फेवरेट बन जाएगा। तो एक बार इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और कैसा बना था तो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगेगी रेसिपी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।